ओनली this three books जो कि आपकी सिर्फ CUET PG English literature के एग्ज़ाम को क्रैक करने में नहीं, बल्कि इन फ्यूचर अगर आप प्लान करते हैं यूजीसी नेट एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए या फिर आप इनरोल होते हैं पीएचडी में, तो भी ये बुक्स आपके बहुत काम आने वाली है। Hi everyone, welcome to Adda 24/7। I am your educator Sudha और आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ best book if you want to crack CUET PG English literature. And CUET PG के साथ साथ ये आपके मास्टर्स में भी हेल्प करेगी एंड आपके फर्दर स्टडीज़ में भी हेल्प करने वाली है। मतलब काइंड ऑफ ये ऐसी बुक्स हैं, अगर आप इनमें पैसे इन्वेस्ट करते हैं तो ये आपको throughout your life help करने ही वाली है। वन टाइम इन्वेस्टमेंट वाली बुक्स हैं ये सारी की सारी, जो कि मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। एंड पर्सनली ये बुक्स ऐसी हैं जो कि मैंने खुद ने यूज़ की हैं, तो मैं आप लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन कर सकती हूँ कि आपको एक्चुअली में ये बुक्स क्यों परचेस करनी चाहिए। तो सबसे पहली बुक हमारे पास आ जाती है, this is history of English literature की ये बुक है, जिस जो कि बाय विलियम जे लॉन्ग। तो अब मार्केट में ऑलरेडी बहुत सारी बुक्स अवेलेबल होती हैं जो कि ब्रिटिश लिटरेचर को या हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश लिटरेचर को जो जिनमें लिखा होता है, एक्सप्लेन करती हैं। लेकिन अकॉर्डिंग टू मी मुझे ऐसा लगता है कि विलियम जे लॉन्ग की अगर आप बुक परचेज करते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा ईजी होती है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर जो लैंग्वेज यूज़ की है वो काफ़ी ईजी है, तो आप ना ईजिली अंडरस्टैंड कर सकते हैं इन चीज़ों को। और अभी आपका, आप लाइक अभी आपने जस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट की है और आप मास्टर्स में इनरोल होने ही जा रहे हो आप, तो मुझे लगता है कि ये बुक आपको परचेज़ करनी चाहिए जहाँ पर आपको बहुत कुछ नॉलेज सीखने के लिए मिलेगा, जानने के लिए मिलेगा। तो ये विलियम जे लॉन्ग की बुक है जो कि जिसका प्राइस देखो मैंने यहाँ पे लिख रखा है, जो कि अप्रॉक्स आपको 250 से लेकर 300 के बीच में आपको मिल जाएगी। इतनी ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है ये बुक। एंड ये कुछ कंटेंट है जो कि आपको इस बुक के अंदर प्रोवाइड किया जाता है। सबसे पहले तो आपको इस बुक के अंदर सारी एजेस देखने के लिए मिलेंगी। एजेस यानी कि कहाँ से, यानी कि जब हमारी एंग्लो सैक्सन पीरियड, वहाँ से लेकर हमारा पूरा modern period, modern English literature का जो पीरियड है पूरा, वो हमें पूरी वहाँ की एजेस देखने के लिए मिलेगी। एंड साथ ही आपको मिल जाएगा यहाँ पर हर पर्टिकुलर एज के बैकग्राउंड के बारे में। बैकग्राउंड मतलब क्या जानने के लिए मिलेगा, यानी कि आपको उसके सोशली, कल्चरली, रिलीजन, वहाँ पर बैकग्राउंड में क्या चल रहा था हर पर्टिकुलर एज में, ये सारी चीज़ें आपको जानने के लिए मिलेंगी। तो ये पूरा कंटेंट आपको मिलता है। प्लस में ये कुछ फ़ोटोज़ हैं जो कि मैंने अपनी पर्सनल बुक से ये कैप्चर करके आप ले आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। तो यहाँ पर देखो आपको किस तरीके से एक्सप्लेन की गई है हर एक पर्टिकुलर चीज़। ये लैंग्वेज है, किसकी लैंग्वेज है ये? एंग्लो सैक्सन पीरियड में जो लैंग्वेज यूज़ करते थे, तो ये वो लैंग्वेज की ये फ़ोटो उन्होंने दिखाई है आप लोगों को। प्लस में यहाँ पे देखो आप लोगों को कुछ ऐसे पिक्चर्स यूज़ किए गए हैं, डायग्राम्स यूज़ किए गए हैं, जो कि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि अगर आप इस बुक को रीड करते हैं या एज अ रीडर काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव सा लगता है ना हमें, जिस बुक के अंदर डायग्राम्स हो या फिर पिक्चर्स हो, माइंड मैप्स हो, तो वो काफ़ी ज़्यादा हमें अट्रैक्ट करती है। तो इस बुक के अंदर भी कुछ आपको ऐसा ही देखने के लिए मिलेगा। And at the end of the every age, हर एक एज के एंडिंग में आपको यहाँ पर क्रोनोलॉजी समझाई गई है। इसकी हेल्प से लाइक मुझे लगता है कि ये क्रोनोलॉजी जो भी ये इन्होंने समझाई है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से बहुत क्वेश्चन आते हैं यूजीसी नेट एग्जाम के अंदर भी एंड CUET PG के एग्ज़ाम में भी यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, तो ये भी कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। एंड नेक्स्ट बुक जो कि मैं आप लोगों को सजेस्ट करना चाहूँगी that is a short history of English literature by Pramod K Nair. या तो आप वो बुक परचेज कर सकते हैं या तो सेकंड ऑप्शन आपके पास आ जाती है short history of English literature Pramod K Nair की, आप ये बुक परचेज कर सकते हैं। दोनों ही बुक आप परचेज कर सकते हैं। नेक्स्ट थर्ड बुक आपके पास आ जाती है a glossary of literary terms. इसके अंदर क्या देखने के लिए मिलेगा? इसके अंदर आप लोगों को देखने के लिए मिलते हैं, पढ़ने के लिए मिलते हैं जितने भी हमारे लिटरेरी डिवाइसेस हैं, जितने भी लिटरेरी डिवाइसेस हैं, जितने लिटरेरी टर्म्स हैं, वो सब कुछ हमें इस एक पर्टिकुलर बुक के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। एंड नाउ ये कुछ बुक जो है, बुक के अंदर कुछ इस तरीके से आपको कंटेंट दिया, कंटेंट दिया जाता है। जस्ट लाइक कि जस्ट लाइक आप लोगों ने डिक्शनरी पढ़ी होगी तो डिक्शनरी में कैसे स्टार्टिंग होती है, अगर ए वर्ड लिखा है तो ए से जितने भी वर्ड्स होते हैं वो सब कुछ एक्सप्लेन किए जाते हैं। तो इसके अंदर भी ग्लॉसरी ऑफ लिटरेरी टर्म्स, इसके अंदर भी आपको ऐसा ही कंटेंट देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि ए लेटर है तो अगर लिटरेचर के अंदर ए लेटर से जितने भी लिटरेरी डिवाइसेस आते हैं वो सब कुछ ए के अंदर हमारा एक्सप्लेन किया जाएगा। जैसे कि theatre of absurd, alliteration, allegory, ये सारी की सारी चीज़ें इस ए के अंदर, ए लेटर के अंदर एक्सप्लेन की गई है। तो ये बुक कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आप लोगों को ये बुक आप परचेज़ कर सकते हैं तो तो आपको कर लेनी चाहिए, लेकिन अगर आप परचेज़ नहीं कर सकते तो आपके पास इसकी ई कॉपी ज़रूर होनी चाहिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। ठीक है, पर्सनली मेरे पास तो इसकी ई कॉपी थी और जो कि मैं जब भी मुझे डाउट होता था कि एलिट्रेशन क्या होती है, एलिगरी क्या होती है, तो मैं उस ई कॉपी को ओपन करती थी एंड पूरा लाइक पूरा पूरा पोर्शन देखने के लिए मिल जाता है। लाइक हमें देखो यहाँ पर क्या क्या चीज़ें देखने के लिए मिलती है, तो देखिए जैसे यहाँ पर क्या दे रखा है, एलिनेशन इफेक्ट दे रखा है। एलिनेशन इफेक्ट किसने क्वाइन किया था, कौन से एग्जाम्पल है, कौन सी नोवेल में इसका यूज़ किया गया है, फेमस नोवेल कौन सी है, ये सब कुछ इसके अंदर देखने के लिए मिल जाता है। तो इसमें से भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम के अंदर। नेक्स्ट बुक हमारे पास है beginning theory by Peter Berry.
अब ये एक सिंगल बुक है जिसके अंदर आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे सारे literary theories, structuralism, post structuralism, feminism, queer theory या बहुत सारी ऐसी थ्योरी है, मार्क्सिज्म हो गई, सारी की सारी थ्योरी आपको एक सिंगल इस बुक के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। आपको इसके अलावा कुछ भी खरीदने की ज़रूरत नहीं है, पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ये बुक आपको आ, मतलब परचेज़ करनी चाहिए। इसके साथ ही इसके अंदर क्या है, जितने भी क्लासिकल क्रिटिक है ना, क्लासिकल क्रिटिक जितने भी है वो सारे यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा इस बुक के अंदर। मॉडर्न क्रिटिक भी आपको इस बुक के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये एक सिंगल बुक के अंदर आपको सब कुछ देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये कुछ बुक्स थी, ठीक है। मैं आप लोगों को फिर से एक बार बता देती हूँ। तो फर्स्ट बुक जो कि मैंने आप लोगों को बताई, आप लोगों को क्या परचेज करनी चाहिए, history of English literature William J Long. Next book हमारे पास थी a short history, a short history of English literature by Pramod K Nair. Next है हमारे पास a glossary of literary term by M H Abraham. इसी इन्हीं की ही बुक आपको परचेज़ करनी है, किसी और की परचेज़ मत कर लेना, क्योंकि कई बार क्या होता है किसी और की होती है तो थोड़ा लैंग्वेज में डिफरेंस होता है, लैंग्वेज डिफ़िकल्ट होती है, तो स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होती है अंडरस्टैंड करने में। तो थर्ड ये हो गई एम एच अब्राहम की glossary of literary term. Next book हमारे पास आ जाती है beginning theory by Peter Berry, जो कि लिटरेरी टर्म्स जितने भी लिटरेरी थ्योरी है वो कवर करती है। अब अगर आप ये बुक परचेज़ कर लेते हैं, तीन से चार बुक आप परचेज़ कर लेते हैं, तो इसके अंदर आपका पूरा सिलेबस कवर हो जाने वाला है MA English literature का। तो देखो history of history of English and Indian literature जो कि मैंने आपको बताया वहाँ से कवर होगा, एक single book William J Long से कवर हो जाएगा। एंड अगर मैं बात करूँ इंडियन लिटरेचर की हिस्ट्री की, तो पर्टिकुलरली ऐसी कोई भी बुक नहीं है जो कि हिस्ट्री को रिप्रेजेंट करे या अच्छी खासी बुक हो जो कि history of English Indian literature को रिप्रेजेंट करे। तो लाइक अकॉर्डिंग टू मी मुझे ये लगता है कि आपको सिर्फ और सिर्फ history of English literature, British literature वाली बुक यानी कि विलियम जे लॉन्ग ही परचेज़ करनी चाहिए। इंडियन लिटरेचर के लिए I don't think कि आपको कोई बुक परचेज़ करनी चाहिए। आप क्या कर सकते हैं, आप इंपॉर्टेंट राइटर्स को आप ओनली कवर कर सकते हैं, विकीपीडिया की हेल्प ले सकते हैं, लिट चैट की हेल्प ले सकते हैं, तो वहाँ से आप उनको कवर कर सकते हैं। लिटरेरी टर्म्स की मैंने आप लोगों को बता दी कौन सी बुक आपको परचेज़ करनी है, a glossary of literary term by M H Abraham, ये बुक आपको परचेज करनी है। एंड then literary term जो मैंने आपको बताई ना, ग्लॉसरी ऑफ लिटरेरी टर्म, उसके अंदर आपको ये सारे लिटरेरी जॉनरा के बारे में भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। नेक्स्ट आ जाती है हमारी लिटरेरी थ्योरी जो कि हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसके लिए भी मैंने आपको बता दी बिगिनिंग थ्योरी आपको परचेज करनी है। एंड अदर अगर आप लाइक सोच रहे होगे कि अभी हमारा एक यूनिट या दो यूनिट हमारा बच रहा है तो उसके लिए क्या करना है, तो देखो सीधी सी बात बताती हूँ मैं, ये यहाँ से अवार्ड्स वगैरह, इवेंट्स, करंट ट्रेंड्स, यहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा आपके दो क्वेश्चन आते हैं, इतने ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं बनते। एंड ट्रांसलेशन स्टडीज़ से भी आपके ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन क्वेश्चन बनते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को इतना ज़्यादा टाइम इस इन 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 पार्ट्स पर इन्वेस्ट करना चाहिए। आपको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम उन पार्ट्स पर इन्वेस्ट करना चाहिए, उन यूनिट्स पर स्पेंड करना चाहिए जहाँ से मेजरली ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कि British literature, Indian literature and literary theory. तो इसके लिए आप कुछ ये जो मैंने बुक्स बताई हैं वो परचेज कर सकते हैं। And if you guys want e copy तो उसके लिए मैं आप लोगों को फ्री में ई कॉपी भी प्रोवाइड कर दूंगी, ताकि आप लोग जो है, आप लोग अगर नहीं परचेज़ करना चाहते तो आप उन ई कॉपीज़ के ज़रिए आप अपनी स्टडी कंटिन्यू कर सकते हैं। तो अब वो ई कॉपीज़ आपको कहाँ से मिलेगी, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, Adda247 का आपको ऐप डाउनलोड करना है एंड वहाँ जाकर आपको जस्ट सर्च करना है CUET PG by Sudha ma'am. वहाँ पर आपको मेरी कम्युनिटी देखने के लिए मिल जाएगी एंड वहीं पर मैं आप लोगों के लिए पोस्ट कर दूँगी ये सारी की सारी बुक्स की ई कॉपीज़। तो I hope you guys like this video and अब आप लोगों को क्लियर हो चुका होगा कि आप लोगों को कौन सी बुक परचेज़ करनी चाहिए या नहीं परचेज़ करनी चाहिए। अगर नहीं भी परचेज़ करनी है तो आप वो फ्री ई कॉपीज़ जो कि मैं आप लोगों को प्रोवाइड करने वाली हूँ वो आप यूज़ कर सकते हैं। एंड मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में। Do subscribe Adda247, like this video and share ज़रूर करिए इस वीडियो को। And bye bye.